आखिर ये जेपीसी है क्या, जेपीसी कमेटी क्या है? और आप लोग समय-समय पर देखते होंगे कि इसके गठन की मांग उठती रहती है। और अभी हाल ही में चर्चा में इसलिए है क्योंकि आप देखेंगे जो हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई हुई है और अडानी समूह पर कई तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं। और आप देखिए भ्रष्टाचार के आरोप भी लग रहे हैं, शेयर मार्केट में धोखाधड़ी के भी आरोप इन पर लग रहे हैं। तो उसी की जांच के लिए जेपीसी कमेटी गठित करने की विपक्ष की तरफ से मांग की जा रही है। तो किस तरह से गठित की जाती है, कौन-कौन इसके सदस्य रहते हैं, और आप देखेंगे कि इसका अध्यक्ष कौन रहता है और इसका काम क्या रहता है, अभी तक कितनी बार जेपीसी यानी कि joint parliamentary committee का गठन किया गया है, और इसे आप लोग हिंदी में संयुक्त संसदीय समिति के नाम से भी जानते हैं। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं। और आप लोग अगर किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब आप देखेंगे इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। और वैसे भी मुझे लगता है कि देखिए संसद में हंगामा मना, बचा, मना हुआ, बचा हुआ है और देख रहे हैं आप लोग कि संसद की कार्यवाही भी नहीं चल पा रही है, सत्य भी नहीं चल पा रहे हैं। तो वैसे भी आप लोगों को एक सामान्य जानकारी इसके बारे में मालूम होनी चाहिए। देखिए सबसे पहले तो अगर हम संसद के बारे में बात करें तो संविधान के अगर आप लोगों ने अनुच्छेद आर्टिकल उन्यासी को पढ़ा होगा तो इसमें संसद के गठन की बात की गई है। और संसद के तीन भाग होते हैं, एक आप देखते हैं राष्ट्रपति होता है, लोकसभा और राज्यसभा होता है। और इनसे मिलकर आप देखते हैं कि राष्ट्र किसका, संसद का गठन होता है। और अगर आप लोग अनुच्छेद 80 को पढ़ेंगे तो राज्यसभा की संरचना की बात की गई है, अनुच्छेद 81 को पढ़ेंगे तो लोकसभा की संरचना की बात की गई है। और भारत का एक राष्ट्रपति होगा, किसमें कहा गया है, अनुच्छेद 52 में, 52 में भारत के राष्ट्रपति की बात कही गई है। और इन्हीं तीनों से मिलकर आप देखेंगे संसद का गठन होता है। अगर हम लोग जेपीसी की बात करें तो जेपीसी यानी कि आप देखें संयुक्त संसदीय समिति एक तदर्थ यानी कि अस्थायी समिति होती है, स्थायी समिति नहीं है, अस्थायी समिति है। ये छोटे-छोटे पॉइंट रहते हैं, लेकिन आप देखेंगे प्रीलिम्स में हो सकता है पूछ ले, नीचे आप लोगों को चार कथन दे दे, तीन कथन दे दे। आजकल तो आप देख रहे हैं कि पांच से छह छह सात सात कथन दे दे रहा है, तो बड़े ध्यानपूर्वक पढ़ा करिएगा। तो ये स्थायी समिति नहीं है, अस्थायी समिति है, और जिसका गठन संसद द्वारा किसी विशेष मुद्दे या रिपोर्ट की जांच के लिए किया जाता है।
और दरअसल संसद में काम की अधिकता होती है और समय सीमित होता है और इसलिए संसद सभी विधेयकों और रिपोर्टों की जांच करने में असमर्थ होती है। और ऐसे में अलग-अलग विधेयकों, मुद्दों और संसद में पेश की गई रिपोर्टों की जांच और उनके परीक्षण के लिए अलग-अलग समिति गठित की जाती है। और जेपीसी भी इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए गठित की जाती है। और जेपीसी का गठन करने के लिए सदन में एक प्रस्ताव पारित किया जाता है और दूसरे सदन द्वारा उसका समर्थन किया जाता है। यानी कि आप देखिए लोकसभा और राज्यसभा की बात हो रही है। फिर आप देखेंगे समिति के सदस्यों की नियुक्ति को लेकर ने, को लेकर निर्णय संसद के द्वारा किया जाता है। इसमें सदस्य में लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों के सदस्य शामिल होते हैं। और देखिए वैसे आपको मालूम होना चाहिए कि समिति के सदस्यों की संख्या निश्चित नहीं होती है, लेकिन फिर भी इसमें इस ढंग से सदस्यों की नियुक्ति की जाती है कि अधिकांश पार्टियों को इसमें प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है। अधिकतम आप देखें 30 से 31 होती है इनकी संख्या। और हमेशा आप लोगों को एक और बात याद रखनी चाहिए कि खासतौर पर इसमें राज्यसभा की तुलना में लोकसभा के दुगने सदस्य होते हैं। मान लीजिए अगर इसमें राज्यसभा के 10 सदस्य हैं तो लोकसभा के 20 सदस्य होंगे, ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसकी अध्यक्षता कौन करता है? बहुमत प्राप्त जो राजनीतिक दल होता है ना, उसी का इसकी अध्यक्षता करता है, उसी का सदस्य, ठीक है। और संयुक्त संसदीय समिति मौखिक या लेखित रूप से साक्ष्य इकट्ठा करने या मामले के संबंध में दस्तावेजों की मांग करने के लिए अधिकृत है। और जनहित के मामलों को छोड़कर समिति की कार्रवाई कार्रवाई और निष्कर्ष को गोपनीय रखा जाता है। हालांकि सरकार किसी दस्तावेज को उस स्थिति में वापस लेने का निर्णय ले सकती है यदि उसे लगता है कि ऐसा करना राज्य की सुरक्षा या देश के हित के लिए जरूरी है। फिर आप देखेंगे कि इसमें क्या देखेंगे, जेपीसी को किसी भी माध्यम माध्यम से सबूत जुटाने का हक होता है और उसे यह भी अधिकार प्राप्त होता है कि वह किसी भी व्यक्ति, संस्था या उस पक्ष को बुला सकती है जो और पूछताछ भी कर सकती है जिसको लेकर जेपीसी का गठन हुआ है। मान लीजिए कि इस मुद्दे में, अडानी के मुद्दे में अगर हो जाता है तो अडानी को बुलाया जा सकता है, उनसे पूछताछ भी की जा सकती है। इतना शक्तिशाली होती है आप देखेंगे ये जेपीसी। अगर वह व्यक्ति या संस्था या पक्ष जेपीसी के समक्ष पेश नहीं होता है तो यह संसद की अवमानना या उल्लंघन माना जाता है और इसके लिए जेपीसी संबंधित व्यक्ति या संस्था से लिखित या मौखिक जवाब या दोनों मांग सकती है। हालांकि सबूत के लिए बुलाने पर अगर कोई विवाद होता है तो इस स्थिति में अध्यक्ष के निर्णय को अंतिम माना जाता है, इसमें जो अध्यक्ष होता है ना उसी की। और दरअसल संयुक्त संसदीय समिति किसी खास मामले की जांच करने और प्रतिवेदन देने के लिए दोनों सदनों के अध्यक्ष सभापति द्वारा समय समय पर गठित की जाती है। और एक बार जेपीसी के गठन के बाद इसकी भूमिका काफी बढ़ जाती है और निष्पक्ष भाव से तथ्यों की जांच करना, मुद्दे की तह तक पहुंचना इसकी प्राथमिकता बन जाती है। अब आप देखिए कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद सुप्रीम कोर्ट अदालत की आप देखेंगे कि हस्तक्षेप से जांच भी हो रही है, लेकिन फिर भी आप देखिए विपक्ष कह रही है कि जेपीसी को, विपक्ष के जो नेता है वो कह रहे हैं जेपीसी का गठन करिए, संयुक्त संसदीय समिति का गठन करिए। और इसके लिए इसमें तमाम सबूतों और मुद्दों से जुड़े व्यक्तियों की जांच परख करनी होती है। और एक बार सौंपे गए विषयों पर अपनी जांच रिपोर्ट संसद में पेश कर देने के बाद जेपीसी का अस्तित्व समाप्त हो जाता है। जब पूरी जांच आपके सामने रख देगा संसद के सामने, तो फिर उसका काम क्या रहेगा। अब बात आती है कि जेपीसी का गठन कैसे होता है। तो जेपीसी का गठन अनेक दलों के सदस्यों को मिलाकर किया जाता है और इस वजह से यह एक दलगत संरचना है जो संसद में दलों की ताकत के जरिए निर्धारित होती है। और इसका सीधा सा मतलब यह है कि समिति में अलग-अलग दलों से चुने हुए प्रतिनिधियों को उनके अनुपात के आधार पर चुना जाता है। यानी संसद में पार्टी के सदस्यों के अनुपात में पार्टी को प्रतिनिधित्व मिलेगा और यही वजह है कि किसी खास या विवादित मुद्दे पर पार्टियां जेपीसी की मांग करती हैं। हालांकि संयुक्त संसदीय समिति की रिपोर्ट कुछ प्रश्नों और विवादों से घिरी भी रहती है, फिर भी सरकार जेपीसी की सिफारिशों को महत्वपूर्ण मानती है और इसकी वजह यह है कि समिति काफी बारीकी से मुद्दों, मुद्दे की छानबीन करती है और कई अनियमितताओं और लापरवाही वाले कार्य केवल इसी भय से नहीं किए जाते हैं कि भविष्य में उसकी जांच किसी संयुक्त संसदीय समिति से कराई जा सकती है। इसका इतना डर रहता है लोगों में। हालांकि विवादों को खत्म करने के इरादे से बनने वाली समिति का अंत भी आमतौर पर विवाद के साथ ही होता है, लेकिन बा-, लेकिन बावजूद इसके समिति का हमारे संसदीय प्रणाली में काफी प्रभावी और खास महत्व भी है। अब तक आप देखेंगे एक क्वेश्चन यहां से पूछा जा सकता है, अब तक बनी संसद संयुक्त संसदीय समितियां, इस इनके गठन के कारण और संबंधित मुद्दे, जिन घटनाओं के कारण, जिन विवादों के कारण जेपीसी का गठन किया गया अभी तक, उन्हें आप लोग देख लीजिएगा। सबसे पहले आप देखिए उन्नीस सौ सतासी में जाइए आप लोग, बोफोर्स तोप खरीद मामला हुआ था ना, जो घोटाला हुआ था, उसकी उन्नीस सौ सतासी में बनाई गई थी। और सबसे पहले जेपीसी का गठन उन्नीस सौ सतासी में तब हुआ था जब राजीव गांधी सरकार पर बोफोर्स तोप खरीद मामले में घोटाले का आरोप लगा था। और सोडिया, स्वीडन के स्वीडन के रेडियो ने सबसे पहले उन्नीस सौ सतासी में इसका खुलासा किया था और इसमें राजीव गांधी परिवार के नजदीकी बताए जाने वाले इतालवी व्यापारी ओता ओतावियो क्वात्रोची का नाम सामने आया था इसमें। और इसमें कुल आप देखेंगे 400 बोफोर्स तोपों की खरीद का सौदा 1.3 अरब डॉलर में किया गया था। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ सतासी के बाद से ही देश में बोफोर्स सौदे को लेकर काफी बहस भी हुई थी और इस पर उठने वाली शंकाओं को लेकर संसद को संयुक्त संसदीय समिति बनानी पड़ी थी। और आप देखें माना जाता है कि इसी वजह से उन्नीस सौ में हुए आम चुनाव में कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा था। आप सोच लीजिए इतनी ताकतवर है कि कई बार सरकारें बदल गई इसकी वजह से। दूसरा आप देखेंगे बैंकिंग लेन देन अनियमितताएं, ये उन्नीस सौ बानवे में। दूसरी बार जेपीसी का गठन उन्नीस सौ बानवे में तब हुआ था जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार पर सुरक्षा मामलों और बैंकिंग लेन देन में अनियमितताओं का आरोप लगा था। बाद में जब उन्नीस सौ छियानवे में आम चुनाव हुए तो उसमें भी इसी वजह से कांग्रेस की हार हुई थी। अब आप देख लीजिए दो बार तो कांग्रेस को सत्ता से हाथ धोना पड़ा इसकी वजह से। स्टॉक मार्केट घोटाला दो हज़ार एक, तीसरी बार दो हज़ार एक में स्टॉक मार्केट घोटाले को लेकर जेपीसी का गठन हुआ था। हालांकि इसका कोई खास असर देखने को नहीं मिला था। फिर आप देखेंगे सॉफ्ट ड्रिंक्स और अन्य पेय पदार्थों में कीटनाशकों नाशक का मामला दो हज़ार तीन की घटना है। चौथी बार दो हज़ार तीन में जेपीसी का गठन भारत में बनने वाले सॉफ्ट ड्रिंक्स और अन्य पेय पदार्थों में कीटनाशक की जांच के लिए किए गए, किया गया था। और दिल्ली के एक गैर सरकारी संस्था centre for science and and environment ने कोल्ड ड्रिंक्स में कीटनाशकों के अवशेष पर अध्ययन कर अपनी विश्लेषण रिपोर्ट 5 अगस्त दो हज़ार तीन को सार्वजनिक की थी इसमें। और यह रिपोर्ट इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में सुर्खियों में रही थी और आम जनता पर इस रिपोर्ट का भारी असर भी पड़ा था। और देश में जगह जगह पर पेप्सी कोक के खिलाफ प्रदर्शन भी हुए थे और उनकी बोतलें भी तोड़ी गई थी। और रिपोर्ट में कहा गया था रिपोर्ट में कहा गया था कि दिल्ली में खुले बाजार से खरीदे गए शीतल पेय पेयों के बारह ब्रांड ब्रांड्स के नमूने में कीटनाशक के अवशेष पाए गए हैं। फिर आप देखेंगे कि टू जी स्पेक्ट्रम घोटाले दो हज़ार ग्यारह में भी जेपीसी का गठन हुआ था। पांचवी बार दो हज़ार ग्यारह में टू जी स्पेक्ट्रम घोटाले की जांच को लेकर जेपीसी का गठन हुआ था। दो हज़ार दस में आई एक सीएजी रिपोर्ट में दो हज़ार आठ में बांटे गए स्पेक्ट्रम पर सवाल उठाए गए थे और उसमें बताया गया था कि स्पेक्ट्रम की नीलामी की बजाय पहले आओ पहले पाओ के आधार पर इसे बांटा गया और इससे सरकार को आप देखेंगे एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का घाटा हुआ था। और इसके कारण भी आप देखेंगे कि कांग्रेस को हाथ ही धोना पड़ा। आप सभी जानते हैं कि दो हज़ार चौदह में हार का सामना करना पड़ा था। ए वीवीआईपी चॉपर घोटाला दो हज़ार तेरह, छठी बार दो हज़ार तेरह में वी वीवीआईपी चॉपर घोटाले को लेकर जेपीसी का गठन हुआ था। भारतीय वायुसेना के लिए बारह वीवीआईपी हेलीकॉप्टर की खरीद के लिए एंग्लो इतालवी कंपनी अगस्ता वेस्टलैंड के साथ दो हज़ार दस में किए गए छत्तीस सौ करोड़ रुपए के करार को जनवरी दो हज़ार चौदह में भारत सरकार ने रद्द कर दिया था। और इस करार में आप देखेंगे एक सौ साठ करोड़ रुपए कमीशन के भुगतान का आरोप भी लगा था। सातवीं बार दो हज़ार पंद्रह में भूमि अधिग्रहण पुनर्वास बिल को लेकर जेपीसी का गठन हुआ था। हालांकि इसका कोई नतीजा भी नहीं निकल पाया था। फिर आप देखें दो हज़ार सोलह में आठवीं और आखिरी बार एनआरसी के मुद्दे को लेकर जेपीसी का गठन हुआ था।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये है कहानी जेपीसी की, ज्वाइंट parliamentary committee की, संयुक्त संसदीय समिति की। इसके बारे में मुझे लगता है कि एक सामान्य जानकारी आप लोगों के पास हो चुकी होगी। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आप लोग उसके जवाब बड़े आसानी से दे पाएंगे इसमें।